हेलो गाईज कैसे हो आप सब I hope you all are doing well मैं भी विल्कुल ठीक हूँ आज मैं आपके लिए दुबारे से रिव्यू लेकर आई हूँ clean and clear forming face wash का यह जो face wash है यह johnson and johnson का face wash है माकिप में बहुत सारे face wash अवलेबल हैं बट मुझे सबसे अच्छा यह clean and clear का यह face wash लगता है मैं इस face wash का पहले भी रिव्यू आपको दे चुकी हूँ अब यह दुबारा है इसी face wash का मैं रिव्यू आपको देने वाली हूँ मैं पहले वाली वीडियो भी आपने बहुत जादा पसंद की थी यह johnson and johnson brand का face wash है बात करूँ इस बोटल की तो इसकी packaging बहुत अच्छी खासी दे रखी है 100 ml की यह बोटल है और बात करूँ इसके price की तो 150 रुपीज इसका price है जो कि पहले से थोड़ा जादा हो गया है इस इसे चोटे वाली जो packaging है उसका price 90 रुपीज है जो कि इस चोटा पैक है तो यह face wash personally मुझे बहुत जादा पसंद है मैं इसको काफी लंबे टाइम से यूज कर रही हूं market में बहुत सारे face wash है लेकिन मुझे सबसे जादा अच्छा यह face wash लगता है क्योंकि इसकी बहुत जार है ठीक है उसको oil को सबको control करके रखता है ठीक है और आपके face पर pimples होने से बचाता है सारे oil जो आपके face पर इखटा हो जाता है उसको remove करता है ठीक है इसमें कोई भी harmful chemicals नहीं है बहुत friendly है आपकी face के skin के साथ यह face wash तो इसकी ingredients तो आप नहीं देख पाओगे पूरे डंग से लेकिन मैं कोशिश करती हूं आपको दिखाने का यह face wash जो है आप इसको regular यूज कर सकते हो कोई side effects नहीं है मैं खुद काफी time से इसको use कर रही हूं आप दिन में तीन बार से तीन चार बार इसको use कर सकते हो normal पाने के साथ ठीक है और यह face wash यूज करने के बाद काफी face wash होते मार्केट में जिसको face पर apply करने के बाद आपका face काफी dry dry रुखा रुखा दिखाई देने लगता है बट यह face wash ऐसा नहीं है आपके face को बिल्कुल भी dry नहीं दिखाएगा और आपके जो skin है उसको एकदम brighten कर देगा कुछ ही time से अगर आप इसको use करोगे तो आपका face काफी bright हो जाएगा ठीक है आपको pimples की कोई problem नहीं होगी आपका face है जो कि हमेशा साफ साफ रहेगा तो यह face wash आपको कैसा लगता है मुझे comment करके जरूर बताना ठीक है